नमस्कार दोस्तों, उम्मीद करता हूं कि आप सभी स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे। पिछली बार जब हम लोग मिले थे ना दोस्तों, तो हमने वहां पर बात करी थी कि हम लोग अब केमिस्ट्री का सिलेबस स्टार्ट करने वाले हैं और हम आईआईटी जेईई के हिसाब से बहुत जल्दी ही बहुत सारी चीजें हम कवर करने वाले हैं, एकदम रैपिड रिवीजन। और कोर्स कुछ ऐसा होगा कि मजा आ जाएगा with with short trick. Short trick दी जाएंगे आपको और उनसे आपके लिए कैलकुलेशन करना बहुत ज्यादा क्या हो जाएगा, आसान हो जाएगा। चलिए आज हम प्लान बनाते हैं। थोड़ा सा माफी चाहूंगा, तबीयत खराब होने के कारण पिछले कुछ दिनों में मैं वीडियोस बना नहीं पाया, लेकिन कहते हैं ना भगवान के घर में देर है पर अंधेर नहीं, तो शायद भगवान ने सुन लिया, वो मुझे ठीक करके आपके लिए भेज दिया। तो शुरुआत करते हैं। पहले हम समझते हैं कि आखिरकार कैसे विद इन नाइन मंथ पूरा आईआईटी का सिलेबस कवर करा जा सकता है। और आप डैम श्योर रहिए, पक्का होगा मतलब होगा। आप अगर एफर्ट लगाएंगे दुनिया में कोई चीज़ असंभव नहीं है। सुनते हैं, देखिए हमारा प्लानर क्या होगा। हम लोग सबसे पहले जो कवर करने वाले हैं, हम लोग सबसे पहले कवर करने वाले हैं क्या, फिजिकल केमिस्ट्री। हम लोग पहले बात करेंगे फिजिकल केमिस्ट्री की। सबको पता है फिजिकल केमिस्ट्री के अंदर जो आपके न्यूमेरिकल वाला पोर्शन है वो आता है। न्यूमेरिकल से थोड़ा डर तो लगता होगा ना, बहुत सारे लोगों को लगता है, ठीक है, मुझे भी लगता था स्कूल टाइम पर। थोड़ा बड़े हो गए, डर कम हो गया। ठीक वैसा जैसे बच्चा जब छोटा होता है ना तो घर वाले बोलते रहे ऊपर भूत है जाना मत, बेचारा दुबक के बैठ जाएगा, जाता ही नहीं है, डर लगता है। ठीक है, बड़ा होता है, अब आप आपसे कोई बोले छत पे भूत है जाना मत, फिर देखना आप आपका रिस्पॉन्स क्या होता है। सेम ऐसा न्यूमेरिकल है, शुरू में डर लगेगा, पक्का लगेगा, मुझे भी लगा था, लेकिन कुछ समय बाद नहीं लगेगा। हमें समय देना है, कितना, शायद सात दिन या आठ दिन, उसके बाद न्यूमेरिकल से हमें अटैचमेंट हो जाएगा। आप फील करोगे कि आप न्यूमेरिकल के साथ इश्क में हो, मोहब्बत में हो, तो आपको न्यूमेरिकल बिल्कुल भी परेशान नहीं करेंगे। देखिए फिजिकल में हम लोग सबसे पहले जिस चैप्टर की शुरुआत करेंगे, हम लोग सबसे पहले जो पढ़ेंगे वो रहेगा हमारे पास structure of atom. तो हम सबसे पहले बात करेंगे किसकी दोस्तों, structure of atom की। तो हम लोग सबसे पहले structure of atom लेंगे। आज का लेक्चर थोड़ा सा मेरा गला खराब होने के कारण केवल मैं इंट्रो बता रहा हूं कि मैं नेक्स्ट वीडियो में क्या कवर करने वाला हूं। उस नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ना स्टार्ट करेंगे, पर आज हम केवल इंट्रो ले रहे हैं। देखिए अभी जो structure of atom नाम का चैप्टर है, ये structure of atom में पढ़ा क्या जाता है, नाम से आपको समझ आ रहा है structure of atom, यानी हम शायद एटम के स्ट्रक्चर की बात करने वाले हैं। अब बेसिक सबको पता है, बेसिक क्या पता होता है कि ये एटम होता है, सेंटर में न्यूक्लियस होता है, आसपास क्या होती हैं, तो आसपास <coughs> <coughs> ऑर्बिट्स होती हैं। ये सारी बातें आपको पता है कि बीच में न्यूक्लियस है, आसपास क्या है, ऑर्बिट है। ऑर्बिट के अंदर क्या पाया जाता है, इलेक्ट्रॉन पाया जाता है। याद है ना जे जे थॉम्सन साहब, इलेक्ट्रॉन के डिस्कवरर, कैथोड रे के डिस्कवरर, ये रहे हमारे पास। ये जो न्यूक्लियस है इसके अंदर क्या पाया जाता है, तो आपको ये भी पता है कि यहाँ पर एक तो न्यूट्रॉन पाया जाएगा और यहाँ पर एक प्रोटॉन पाया जाएगा। तो यहाँ पर न्यूट्रॉन पाया जाएगा और क्या पाया जाएगा, प्रोटॉन पाया जाएगा। तो यहाँ पर न्यूट्रॉन पाया जाता है और क्या पाया जाता है, प्रोटॉन पाया जाता है। लेकिन क्या न्यूक्लियस में केवल न्यूट्रॉन और प्रोटॉन पाया जाता है? बिल्कुल नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं होता है। न्यूक्लियस के अंदर केवल न्यूट्रॉन प्रोटॉन नहीं है, वहां पर कुल मिलाकर 32 पार्टिकल्स हैं, like Yukawa, Chekawa, positive mu meson, negative mu meson, meson, quark, ऐसे करते करते 32 पार्टिकल्स हैं। And these particles including electron are collectively known as fundamental particle. इनको क्या कहा जाता है? सॉरी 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 काटना पड़ेगा। तो इलेक्ट्रॉन होता है और क्या होता है, न्यूट्रॉन प्लस प्रोटॉन होता है। तो ये होता है न्यूक्लियस के अंदर क्या क्या होगा, न्यूक्लियस में न्यूट्रॉन है, प्रोटॉन है, ऑर्बिट में क्या है, इलेक्ट्रॉन है। अब ये सुनने में बड़ा आसान लग रहा है, लग रहा है ये तो मजाक चल रहा है, नाइन्थ क्लास की बात है, पर हम इतना सा थोड़ी पढ़ने वाले हैं, हम बहुत कुछ पढ़ने वाले हैं। अब हम बाल की खाल निकालेंगे। इलेक्ट्रॉन की डिस्कवरी हुई तो कैसे हुई, कैथोड रे कैसे इवॉल्व हुई, उनके जेई में क्वेश्चन कैसे आते हैं, एनोड रे कैसे काम करती है, न्यूट्रॉन के पीछे की पूरी कहानी क्या है। तो कल हम शुरुआत करेंगे जिस टॉपिक के साथ, वो टॉपिक हमारा क्या होगा, कल हम पढ़ेंगे discovery of cathode rays, discovery of electron. तो कल हम इसकी शुरुआत करेंगे, तो आप तैयार रहें उसके लिए। आज हम क्लास यहाँ पर एंड करते हैं। आज एक इंट्रो था और तबीयत ख़राब हुई थी, अब सही है, कल अभी भी बैठा हुआ है, तो थोड़ा सा आप आराम लेते हैं, कल से मज़ा करेंगे हम लोग और वो पढ़ेंगे, एकदम मज़ा आ जाएगा। तो ठीक है दोस्त, मिलते हैं अब कल। कीप वर्किंग फॉर एक भारत श्रेष्ठ भारत। जय हिंद दोस्तों।